प्रश्न दो है, निम्नलिखित दो पद्यांशों में से किसी एक पर आधारित बहुविकल्पी प्रश्नों के सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनकर लिखिए। तो इसमें दो पद्यांश हैं, दो पोयम दिए हुए हैं, उनसे रिलेटेड जो एमसीक्यू क्वेश्चंस है उसके करेक्ट आंसर को हमको लिखना है। तो चलिए पढ़ते हैं। sach ham nahi, sach tum nahi, sach hai mahaj sangharsh hi. संघर्ष से हटकर जिए तो क्या जिए, हम या कि तुम। इसमें बताया गया है कि सत्य न तो तुम हो ना सत्य मैं हूँ। सत्य जो है ना वो संघर्ष है। अगर संघर्ष से कोई हटकर जी रहा है तो उसका मतलब तुम्हारा और मेरा जीना जो है ना वो जीवन नहीं है। जो न तो हुआ वह मृत हुआ, जो वृंद से झर कर कुसुम, जो पंथ भूला रुका नहीं, जो हार देख झुका नहीं, जिसने मरण को भी लिया हो जीत है, जीवन वही। sach ham nahi sach tum nahi, sach hai mahaj sangharsh hi. तो देखिए, जो झुक गया है, जो रुक गया है, वो मरे हुए के समान है। बिल्कुल उसी प्रकार से जिस प्रकार से किसी पेड़ से या किसी लता से जो फूल गिर के मर जाता है, और जो रुकता नहीं है, जो हार को देखकर झुकता नहीं है, वो ऐसा व्यक्ति होता है वो मृत्यु को भी जीत लेता है और उसी का जीवन जीवन है। और आगे बोला गया है कि sach ham nahi है, sach tum nahi हो। सत्य जो है ना वो केवल संघर्ष है। ऐसा करो जिससे न प्राणों में कहीं जड़ता रहे, जो है जहाँ चुपचाप अपने आप से लड़ता रहे। तो इसमें बताया गया है कि किसी को जड़ होने की ज़रूरत नहीं है, हारने रुकने और थकने की ज़रूरत नहीं है। और जैसे भी परिस्थितियाँ हों उसमें लड़ने की आवश्यकता होता है, परिवर्तन लाने की ज़रूरत पड़ती है। जो भी परिस्थितियाँ मिलें, कांटे चुभें, कलियाँ खिलें, टूटे नहीं इंसान, बस संदेश यौवन का यही, sach ham nahi sach tum nahi. तो देखिए आगे इसमें कवि बोल रहे हैं कि जैसे भी परिस्थितियाँ हों, जैसे भी कंडीशन मिले, चाहे कष्ट हो या खुशी हो, अर्थात सुख हो या दुख हो, हम टूटना नहीं चाहिए इंसान को। और यही जो संदेश है ना वो जवानी का है। जवानी कोई उम्र या अवस्था नहीं होता, ये मानसिक हालात होता है। उसके आगे पढ़ते हैं तो अपने हृदय का सत्य अपने आप हमको खोजना, अपने नयन का नीर अपने आप हमको पहुँचना। तो देखिए, अपने अंदर के सत्य को खुद हमको खोजना है, सही गलत का फैसला खुद हमको करना है और अपने आँख के आंसू को खुद हमको पूछना है। अर्थात अपने अंदर की सच्चाई को भी खोजना है और अपने कष्टों का निवारण भी खुद हमको खोजना है। आकाश सुख देगा नहीं, धरती पसीजी है कहीं। आकाश मतलब कहीं और से हमको सुख नहीं मिलेगा, अपने कर्मों से ही, अपने परिश्रम से ही हमको सुख मिलेगा। और क्या हमने कभी देखा है कि धरती जो है ना पसीजी हो, किसी और के लिए दया दिखाया हो धरती ने? हर एक राही को भटक कर ही दिशा मिलती रही। तो देखिए, हर कोई व्यक्ति जो गलत करता है फिर गलत करके सही दिशा में चलता है, उसको यहाँ पे बोला गया है कि कोई भी राह चलने वाला भटक कर ही सही दिशा में चलता है। sach ham nahi sach tum nahi. तो देखिए, ये जगदीश गुप्त की रचना है। अब चलिए इसके प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न पहला है कि इस कविता के केंद्रीय भाव हेतु दिए गए कथनों को पढ़कर सबसे सही विकल्प चुनिए।
कथन है कि पहला है, प्रतिकूलता के विरुद्ध जूझते हुए बढ़ना ही जीवन की सच्चाई है। बिल्कुल सही है, ये इसमें हमने समझा है कि विपरीत परिस्थितियों से जूझना या लड़ना ही जीवन की सच्चाई है। दूसरा, परिस्थितियों से समझौता करके जोखिमों से बचना ही उचित है। ये तो हमने कविता में नहीं पढ़ा है, तो सेकंड ऑप्शन इसका गलत होगा कि हम समझौता कर लें और जोखिम ना लें। तीसरा है, लक्ष्य संधान हेतु मार्ग में भटक जाने का भय त्याग देना चाहिए। बिल्कुल यही हमने समझा है कि मार्ग से भटक जाने का अगर भय रहेगा तो कभी भी हम लक्ष्य को हासिल नहीं कर पाएंगे। चौथा है, जीवन में अपने छाले खुद सहलाने का दर्शन अपनाना चाहिए। बिल्कुल ये भी सही है कि अपना दुख आप खुद हल करिए, दूसरे के सहारे मत रहिए। तो इसमें ऑप्शन ग करेक्ट हो जाएगा, कथन पहला, तीसरा और चौथा सही है। प्रश्न दो है कि मरण अर्थात मृत्यु को जीतने का आशय है। तो देखिए, मरण अर्थात मृत्यु को जीतने का आशय है कि कोई आपको मरने के बाद भी याद करे, आप ऐसा कर्म करिए, ऐसा जीवन आप जीजिए। तो इसमें ऑप्शन देखिए, कब बोलता है साधुता व साधना से अमरत्व प्राप्त करना, ये तो बिल्कुल नहीं है, जो जन्म लिया है उसकी मृत्यु निश्चित है। योगाभ्यास व जिजीविषा से दीर्घायु हो जाना, ये भी नहीं है कि आप लगातार योग करेंगे तो दीर्घायु हो जाएंगे, इसका मतलब नहीं कि आप मृत्यु को जीत जाएंगे। ग है अर्थ बल व दृढ़ इच्छा शक्ति से जीवन को कष्ट मुक्त करना, ये भी नहीं है कि आप जीवन को कष्ट मुक्त कर लेंगे तो मृत्यु को जीत जाएंगे। लेकिन घ देखिए, जीवन व जीवन के बाद भी आदर्श रूप में स्मरण किया जाना, यही जीवन का उद्देश्य होना चाहिए। तो इसका ऑप्शन घ करेक्ट होगा कि ऐसा कर्म करिए कि मरने के बाद भी लोग आपको याद करें। प्रश्न तीन है, आकाश सुख देगा नहीं धरती पसीजी है कहीं का अर्थ है कि, तो देखिए इसका अर्थ है कि आपको बिना परिश्रम के सुख नहीं मिलेगा, और अगर आपको कष्ट या दुख होता है तो धरती जो है ना उस दुख को मिटाने आने वाली नहीं है। तो पहला ऑप्शन देखिए, आकाश और धरती दोनों में संवेदनशीलता नहीं है, ये इसका अर्थ नहीं है। दूसरा, ईश्वर उदार है अतः वही सुख देता है, वही पसीजता है, ये भी नहीं है। ग देखिए, जुझारू बनकर स्वयं ही जीवन के दुख दूर किए जा सकते हैं। बिल्कुल यही इसमें बताया गया है कि आप ही अपने जीवन में सुख और दुख का निर्माण करते हैं। घ है, सामूहिक प्रयत्नों से ही संकट की स्थिति से निकाला जा सकता है, इसका अर्थ ये नहीं है। तो इसका ऑप्शन ग करेक्ट होगा। प्रश्न चार देखिए, अपने आप से लड़ने का अर्थ है। तो देखिए, अपने आप से लड़ने का अर्थ है कि अपनी कमजोरियों को दूर करना और अपने आप के ऊपर कठोरता लाकर खुद में परिवर्तन लाना। तो ऑप्शन का है इसमें कि अपनी अच्छाई व बुराइयों से भली भांति परिचित होना, ये अपने आप से लड़ने का अर्थ नहीं है। किसी मुद्दे पर दिल और दिमाग का अलग सोचना, ये भी नहीं है। ग देखते हैं, अपने किसी निर्णय के लिए स्वयं को संतुष्ट कर लेना, ये भी नहीं है। घ देखते हैं, अपनी दुर्बलताओं की अनदेखी ना करके उन्हें दृढ़ता से दूर करना, यही जो है ना अपने आप से लड़ने का अर्थ है। अब अगला प्रश्न देखते हैं, युवावस्था हमें सिखाती है कि कथन पढ़कर सही विकल्प का चयन कीजिए। तो देखिए, युवावस्था हमको सिखाती है कि स्वयं को चैतन्य, गतिशील, आत्मालोचक व आशावादी बनाए रखें। बिल्कुल सही है कि हम डायनामिक रहें, जागरूक रहें, खुद के बारे में सोचें और हमेशा पॉजिटिव सोचें। दूसरा जो है, सजग रहें, जीवन में कभी कठिन परिस्थितियां उत्पन्न ही ना होने दें। ये तो ऐसा नहीं सिखाता, ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि जीवन में कठिन परिस्थितियां ना उत्पन्न हो। तीसरा देखते हैं कि सुख दुख उतार चढ़ाव को भाग्यवादी बनकर स्वीकार करना सीखें। बिल्कुल गलत है। भाग्यवादी बनने से समस्याओं का समाधान नहीं होगा, समस्याएं जस की तस रहेंगी और सुख और दुख का भी निर्माण हम खुद करते हैं। चौथा देखते हैं कि प्रतिकूल परिस्थितियों के आगे घुटने न टेकें बल्कि दो दो हाथ करें। बिल्कुल सही है कि अगर परिस्थितियां विपरीत हैं तो उससे सामना करना ही हमको सिखाता है, ये जो कथन बोला है वो। इसमें देखिए पहला और चौथा सही है तो इसका ऑप्शन ख करेक्ट हो जाएगा। कथन पहला और चौथा सही है।